हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई design की लेडीज़ Socks, जिसे बनाने के लिए देखिए मैंने दो कलर की वूल ली है, टेन नंबर सलाई ली है और इसको बड़ा छोटा आप कर सकते हैं। आप यहाँ पे फंदे स्टार्टिंग में चार फंदे ज़्यादा कर लीजिए तो ये बड़ी बन जाएगी और चार फंदे कम करेंगे तो ये छोटी बन जाएगी। और देखिए इसका बेस भी मैंने बिल्कुल अलग तरीके से बनाया है और बहुत ही आसान तरीके से मैं बताऊंगी इसको। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे इस कलर से फंदे डालूंगी। ऐसे सिंगल बूल से फंदे ले रही हूँ मैं, ये देखिए ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस तरह से मैं यहाँ पे बयालीस फंदे ले लेती हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने बयालीस फंदे लिए हैं, बयालीस फंदे। अब देखिए हम इसकी फर्स्ट रो यहाँ से ऐसे, ये देखिए एक फंदा उतार लिया मैंने। इसको हम सीधा बुनेंगे, इधर से भी सीधा बुनेंगे और उधर से भी सीधा। तो यहाँ पे हम एक रो ये कंप्लीट करते हैं। ये देखिए एक रो मैंने कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम एक फंदा यहाँ बढ़ाएंगे और एक यहाँ बढ़ाएंगे एक फंदे से पहले। तो देखिए दोनों तरफ एक एक फंदा बढ़ाएंगे हम। तो फंदा आप किसी भी तरीके से बढ़ा सकते हैं। हम देखिए इस तरह से इस फंदे को लेके ऐसे बुना, उसी फंदे को हम फिर से बुन देंगे। ये देखिए ये रो कंप्लीट करेंगे लास्ट के एक फंदे तक। आप देखिए इधर भी हम फंदा बढ़ाएंगे तो इस फंदे को ऐसे बुन लिया, इसी फंदे को हमने बैक तरफ से दोबारा से बुन दिया। लास्ट का फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए, तो देखिए एक फंदा इधर बढ़ा, एक इधर बढ़ा, पलट लेंगे इसको। अब देखिए इस रो में हम कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे उल्टे तरफ से। यहाँ से हम एक फंदा उतार लेंगे, वूल को इधर करेंगे और पूरी रो ऐसे ही बना लेंगे लास्ट तक सीधी। इधर से ये रो कंप्लीट हो गई, पलट लेंगे। अब देखिए हम यहाँ पे फिर से फंदा बढ़ाएंगे। ऐसे एक फंदा उतारा, वूल को इधर किया, इस फंदे को हमने ऐसे बुना, वापस उसी फंदे को देखिए बैक साइड से बुन दिया। ये देखिए एक फंदे से दो फंदे हो गए।
अब पूरी रो हम ऐसे ही बुन लेंगे, लास्ट में फिर एक फंदा बढ़ाएंगे। ये देखिए लास्ट तक मैंने बना लिया ऐसे। अब देखिए लास्ट वाला फंदा जो है एक फंदा से पहले, इस पे हम इधर भी फंदा बढ़ा देंगे, एक फंदे से दो फंदे। ये देखिए ये हो गया। इस फंदे को हम सीधा बुन देंगे। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे दो फंदे इधर बढ़ गए, दो फंदे इधर बढ़ गए। अभी देखिए हम इसी तरीके से छह फंदे और बढ़ाएंगे इस साइड और छह फंदे इधर, तो टोटल आठ फंदे इधर बढ़ेंगे, आठ इधर बढ़ेंगे। उल्टी रो में कोई फंदा नहीं बढ़ेगा, सिर्फ इसे बना के कंप्लीट कर लेना है। तो हम यहाँ पे इतना करके फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए यहाँ पे मैंने दोनों तरफ एक एक फंदा बढ़ाते हुए देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ रो बनाई है और आठ ही फंदे बढ़े हुए हैं हमारे, आठ इधर से और आठ इधर से। अब देखिए जैसे मैंने एक एक फंदा दोनों तरफ से बढ़ाया है उसी तरीके से हम एक एक फंदा घटाएंगे दोनों तरफ। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से दो का एक कर देंगे। ये देखिए हो गया। उसके बाद हम पूरी रो सीधी बुन देंगे ऐसे। ये देखिए एक फंदा मैंने यहाँ घटाया, अब एक फंदा हम यहाँ पे दो का एक कर देंगे ऐसे। ये देखिए हो गया। अब यहाँ से हम इस तरह से इसको बना लेंगे। अब पलट लेंगे। उल्टी रो में कोई फंदा नहीं घटेगा। जैसे मैंने एक रो में फंदा घटाया बढ़ाया था वैसे ही अब मैं एक रो में फंदा घटाऊंगी, एक रो में कोई फंदा नहीं घटाऊंगी। तो ये रो हम कंप्लीट करते हैं। ये देखिए उल्टे तरफ से मैंने रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए सीधे तरफ से हम फिर से एक फंदा उतारेंगे और बूल को पीछे करेंगे, यहाँ पे दो का एक कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। उसके बाद हम ऐसे ही बुनेंगे। लास्ट में फिर से हम यहाँ पे दो का एक करेंगे और देखिए इसी तरीके से हम टोटल यहाँ पे आठ फंदे घटाएंगे। दो घट चुके हैं, छह और घटा देंगे। उसके बाद हम दिखाते हैं यहाँ पे हमारे पास बयालीस फंदे फिर से बचेंगे जो मैंने स्टार्टिंग में लिए थे। ये देखिए दोनों तरफ से मैंने एक एक फंदा घटाते हुए यहाँ पे बयालीस फंदे तक मैंने ये कर लिए हैं। आप जितना स्टार्ट करेंगे यहाँ पे उतने ही फंदे आपको घटाने पड़ेंगे। अब देखिए हम यहाँ से सेकंड कलर ऐड करेंगे। तो देखिए यहाँ से मैंने इस बूल में ऐसे एक नॉट बना ली, ये देखिए, और यहाँ से अब हम ऐसे इसको थोड़ा सा अंदर के साइड ऐसे कर देंगे इस धागे में ऐसे। अब यहाँ पे हम पूरी रो इसी पिंक कलर से बना देंगे। ये देखिए यहाँ तक मैंने बना लिया। अब देखिए अभी तक मैं यहाँ पे दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ाते हुए गई, फिर मैं घटाते हुए गई। अब देखिए यहाँ से एक तरफ से हम एक एक फंदा बढ़ाएंगे और यहाँ पे हम एक साथ आठ फंदे बढ़ा लेंगे। तो देखिए किस तरीके से हम, आप इस तरीके से भी बढ़ा सकते हैं ऐसे, लेकिन मैं ऐसे नहीं बढ़ाऊंगी, मैं इस तरह से बढ़ाऊंगी। ये देखिए इसको ऐसे बुना, ऐसे इस पर रख लिया, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ। ये देखिए आठ फंदे मैंने ये यहाँ पे ऐसे एक साथ बढ़ा लिए। इधर हम एक एक करके हर एक रो में जैसे मैंने यहाँ पे बढ़ाए थे उसी तरीके से बढ़ाएंगे। तो अभी हम इसको यहाँ से ऐसे बुन के आते हैं सीधा। ये देखिए पूरी रो हम इसमें सीधा ही बुनेंगे इस तरह से। पूरी रो कंप्लीट करते हैं। ये देखिए पूरी रो मैंने ये कंप्लीट कर ली। अब देखिए इस साइड में हम एक फंदा यहाँ पे बढ़ाते हुए जाएंगे। इधर हमने देखिए एक साथ बढ़ा लिए आठ फंदे। ये देखिए एक को मैंने ऐसे किया, उतार लिया, इस फंदे से एक फंदे से दो फंदे ऐसे। अब देखिए हम इसको ऐसे ही बुनेंगे दोनों तरफ से सीधा सीधा। ये देखिए, और देखिए यहाँ पे हम आठ रो बना के कंप्लीट करेंगे। एक फंदा हर सिलाई पे एक फंदे से पहले यहाँ पे एक फंदे से दो फंदे करते जाएंगे। और देखिए इधर ये फंदे ऐसे बड़े हुए हैं, इनको हम बना लेते हैं, फिर आगे का आपको दिखाएंगे।
ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पे आठ रो बना ली हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब देखिए, यहाँ से मैं इसमें फिर से कलर चेंज करूँगी और ये वाले फंदे यहाँ पे बत्तीस फंदे हम बंद करेंगे, क्लोज करेंगे और इनमें हम कलर लगाएंगे दूसरा। तो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, तो छब्बीस फंदे, तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस फंदे में हम यहाँ पे ये वाला कलर फिर से वापस ऐड कर लेंगे। ये देखिए, इस रो में कोई फंदा नहीं बढ़ा, यहाँ पे ना घटा। ऐसे इसको हम साथ में इधर को ले आएंगे और इस वाले को भी इस तरह से इसको हम ऐसे करते जाएंगे। तो यहाँ पे हम ये छब्बीस फंदे इससे बना लेंगे ऐसे। ये देखिए, इसको अब हम यहाँ से निकाल देंगे। अब देखिए ये वाले फंदे जो हैं यहाँ से, अब हम इससे ऐसे दो का एक करते हुए इनको बंद कर देंगे यहाँ से। ये देखिए, लास्ट तक ऐसे ही, ये देखिए, तो हम कर लेते हैं। ये देखिए, ये फंदे मैंने यहाँ तक बंद कर दिए। अब देखिए, हम ये वाले फंदे जो हैं इनको हम चार रो तक ऐसे ही बनाएंगे। तो इस फंदे को हम उतार लेंगे, यहाँ से हम सीधा बुनेंगे ऐसे, दोनों तरफ से इसको ऐसे ही बुनते जाएंगे। तो हम इसे कंप्लीट करते हैं। ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पे छह रो बनाई है, चार की जगह छह रो बना दी, तो तीन गांठ स्टिच आ गई मेरे पास। अब देखिए, हम यहाँ से पिंक कलर फिर से ऐड करेंगे इसमें ऐसे।
ये देखिए, अब देखिए पूरी रो हम इसी से पिंक कलर से बनाएंगे। ये देखिए ऐसे ये रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए यहाँ से अब देखिए हम यहाँ पे जो मैंने ये फंदे घटाए थे बत्तीस फंदे, वही मैं फंदे यहाँ पे बत्तीस बढ़ाऊंगी। तो देखिए ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस तरह से बत्तीस फंदे बढ़ा लेते हैं। ये देखिए यहाँ तक मैंने ये बत्तीस फंदे बढ़ा लिए हैं। जैसे देखिए यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से मैंने ये कम किए थे, अब यहाँ से मैंने बढ़ा लिए हैं। तो यहाँ से अब हम इसको सीधा बुन लेंगे इस रो को ऐसे। तो हम ये रो पूरी कंप्लीट कर लेते हैं लास्ट तक, फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ तक ये रो मैंने कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम यहाँ से एक एक फंदा घटाएंगे और इस साइड कोई फंदा नहीं घटाएंगे, सेम इस तरीके का बनाएंगे पार्ट, जैसे ये बना हुआ है सिंपल इस तरीके से। यहाँ पे एक एक फंदा घटाते हुए, जैसे मैंने ये इधर बढ़ाए हैं तो यहाँ से मैं आठ फंदे एक एक करके घटा दूंगी। और यहाँ पे ये देखिए ऐसे किया, एक उतार लिया, उसके बाद दो का एक कर दिया। और ऐसे ही यहाँ पे हम आठ रो बनाएंगे। आठ रो में आठ फंदा घट जाएंगे। दोनों तरफ से हम इसे सीधा सीधा बुनेंगे। तो देखिए इसको हम बना के फिर दिखाते हैं आपको। एक घट गया, सात और घटा लेती हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने ये फंदे घटा दिए हैं और यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ रो बना ली हैं जैसे मैंने यहाँ पे बनाई है। तो देखिए इस तरह से ये बन के कंप्लीट हो गई। अब हम यहाँ से इन फंदों को बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरह से दो का एक करते हुए पूरी रो हम ऐसे ही बंद करेंगे।
ऐसे तो हम कर लेते हैं। ये देखिए सभी फंदे मैंने बंद कर दिए। अब सिलना कैसे है इसको आप ध्यान से देखिए। तो देखिए इस तरह से मैंने रखा, ये चीज़ बेस में आएगी, यहाँ पे ये पूरा बेस आ जाएगा, यहाँ पे पंजा आ जाएगा, यहाँ पे एड़ी आ जाएगी। जिस साइड ये चीज़ है उस साइड ये एड़ी आएगी। तो इसको हम यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे, देखिए ये देखिए ऐसे। अब देखिए यहाँ से हम सिलना स्टार्ट करेंगे। तो इस साइड से यहाँ तक और यहाँ से लेके पहले हम इतना इस कॉर्नर तक इसको सिलेंगे। और देखिए ये चीज़ यहाँ पे आएगी, ये वाला, और ऐसे करके ये वाला जॉइंट ऐसे आ जाएगा। तो ये इस तरह से सिली जाएगी। तो अब देखिए हम इसको वापस पलट के उल्टा करेंगे, देखिए इस तरह से। तो अब हम देखिए ऐसे सिलते हुए जाएंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, ऐसे मिलाते हुए इसको, और यहाँ तक ये मिलाते हुए जहाँ से मैंने फंदे डाले थे यहाँ तक। फिर मैं इसको यहाँ से ये वाला जो है कॉर्नर, इसको यहाँ तक ऐसे मिलाते हुए लाएंगे, इधर का ऐसे, लास्ट में ये चीज़ सिल देंगे। तो अब हम एक, ये देखिए यहाँ से अब हम स्टार्ट करते हैं। अब देखिए इस कॉर्नर से ऐसे। देखिए इस वाले कॉर्नर तक ये वाला पार्ट्स आ गया। अब देखिए ऐसे यहाँ से लेके हम इसको इतना यहाँ से ऐसे मिला लेंगे। देखिए इस कॉर्नर से इतना ऐसे यहाँ से हम पकड़ लेंगे और इसको हम मिलाते हुए यहाँ से ऐसे सिल देंगे। तो हम यहाँ से लेके पहले यहाँ तक सिल लेते हैं। ये देखिए ऐसे मैंने इस कॉर्नर तक इसको सिल लिया। अब देखिए ये वाला पार्ट्स इस कॉर्नर तक मैं यहाँ से मिलाते हुए आऊंगी।
अभी तू आया क्यों? जब कहता हूँ आजा आजा तू आता नहीं। एक घंटा कंप्लीट हो गया नहीं आऊँगा।
ये देखिए इस तरह से। आप देखिए ये वाला ऐसे यहाँ से लेके यहाँ इस कॉर्नर से ऐसे हम पकड़ लेंगे। पहले चाहे आप इसको सिल लीजिए और फिर आप इसको सिल लीजिए। तो मैं ये सिल देती हूँ यहाँ पे ऐसे।
अरे बोल ना।
ये देखिए यहीं से मैंने
थोड़ा ऊपर से चाकू चाकू पूछा बाद में
यहाँ पे अब हम नोट लगा देंगे ऐसे इस धागे से। ये देखिए अब इसी धागे को हम वापस इधर को अंदर के साइड ऐसे ले आएंगे। ये देखिए ये इसको लाए और इसको अब हम इधर भी ऐसे सिल देंगे। ये देखिए
अगर जीत गए इस राउंड को तो छोड़ दूँ
ये देखिए इस तरह से ये सिल के पूरी कंप्लीट हो गई। यहाँ पे यहाँ पे हम पक्का करके एक्स्ट्रा धागा कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको बना के कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए हम इसमें बॉर्डर बनाएंगे। तो बॉर्डर में इसमें क्रोशिया से बना रही हूँ और अगर आप बॉर्डर नहीं बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे फंदे कम रखिएगा। जब यहाँ पे फंदे बंद करते हैं तो ये वाले फंदे कम बंद कर दिए गए। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको बना के कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए हम इसमें बॉर्डर बनाएंगे। तो बॉर्डर देखिए यहाँ से हम बना रहे हैं बैक साइड से। तो देखिए क्रोशिया से बना रहे हैं यहाँ पे देखिए इस तरह से एक बार ऐसे। अब देखिए अगले चेन में से ऐसे
अब यार क्या नेट नहीं है यहाँ पर यार तीनों मैच में।
ऐसे।
क्या ही तो नेट इशू है।
पूरी रो ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए यहाँ से लेके पूरा, ये देखिए यहाँ पे भी एक एक बार बनाएंगे, पूरा राउंड हम कंप्लीट करते हैं। ये देखिए पूरा राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया। अब देखिए जो फर्स्ट वाला हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था उसमें हम इसे ज्वाइंट कर देंगे, ऐसे स्लिप स्टिच कर देंगे। अब देखिए अगला राउंड हम यहीं से स्टार्ट कर लेंगे। ये देखिए हर एक में एक बार फिर से बनाएंगे। ये देखिए ऐसे, ये देखिए। तो देखिए इसी तरीके से हम यहाँ पे बॉर्डर बना के कंप्लीट करते हैं। तीन या चार राउंड कंप्लीट करेंगे हम। ये देखिए इस तरह से मैंने बना के इसको कंप्लीट कर लिया। बहुत ही आसान तरीके से ये बन के कंप्लीट हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.